ठीक है, तो, अ, लास्ट वाला सवाल बेसिकली एक्चुअल में, एक्चुअल में गलती से मुझसे क्लोज हो गया था। एनीवेज, हम लोग एलपीपी फॉर्मुलेट कर चुके थे, उसको लिखने का तरीका मैं तुम्हें बता रहा था। सबसे पहले तुम क्या लिखोगे, let x equals to number of units of क्या ए सोल्ड, है ना, और फिर y equals to number of units of B sold, समझ गए। एंड then उसके बाद स्टेटमेंट्स किस प्रकार से बनाना कि, अ, जो यहाँ पर ए को बनाने के लिए जो रिक्वायरमेंट लग रही है, ठीक है, फॉर मैन्युफैक्चरिंग, है ना, मैन्युफैक्चरिंग ऑफ ए, ठीक, three x units of P and two x units of P, sorry Q are required, ठीक। भाई ए को मैन्युफैक्चर करने के लिए ये, ये रिक्वायरमेंट की नीड है, है ना। अच्छा, फॉर मैन्युफैक्चरिंग ऑफ बी क्या लिखोगे, two Y units of P and five Y units of Q are required, ठीक है। अच्छा, तो therefore total units of P है ना बराबर कितना हो रहा है भाई, three x plus two Y that must be less than equal to कितना, one twenty. Total units of Q बराबर ये चीज़ कितनी हो रही है, two x plus five Y, है ना, that must be less than equal to one sixty. अच्छा, ये हो गया कंस्ट्रेंट नंबर वन, ये हो गया कंस्ट्रेंट नंबर टू। मैं एक अच्छे से तुम्हें लिखकर दिखा रहा हूँ सो that, uh, तुम आगे वाले सवालों में सिंपली, uh, डिस्कशन हो जाने के बाद खुद से उन चीज़ों को लिख सको। एक मैं अच्छे से तुम्हें करके दिखा रहा हूँ, ठीक है बात। अच्छा, तो इसके बाद देखो नॉन नेगेटिविटी कंस्ट्रेंट्स कैसे आते हैं तुम्हारे पास। X has to be greater than equal to 0, y has to be greater than equal to 0। ये हो गया 3, ये हो गया 4, ऐसा, ठीक। ऑल्सो टोटल प्रॉफिट कितना हो जाएगा तुम्हारे पास, इसको लिखो z बराबर थ्री फिफ्टी एक्स प्लस, भाई एक यूनिट ए को बेचने पर तुम्हें साढ़े तीन सौ का मुनाफा होता है और एक यूनिट बी के बेचने पर क्योंकि तुम्हें चार सौ रुपये का मुनाफा होता है, इसीलिए जो पूरा टोटल प्रॉफिट रहा वो इतना रहा। तो ये तुम्हारा ऑब्जेक्टिव फंक्शन हो जाएगा, ठीक है। तो अब एलपीपी फॉर्मुलेट करना यानी कि क्या, ऑब्जेक्टिव फंक्शन बनाना, ठीक, ऑब्जेक्टिव फंक्शन बनाना एंड ऑब्जेक्टिव फंक्शन बनाना प्लस कंस्ट्रेंट्स, ठीक है क्या। तो therefore the mathematical formulation of the above problem है ना, किस प्रकार से हो जाएगा भाई, is to maximise, ये ऑब्जेक्टिव फंक्शन हो गया, subject to three x plus two y, two x plus five y, x is greater than equal to zero, y is greater than equal to zero, ठीक है बात, ये मेरा आंसर होगा, ठीक। तो इस प्रकार से लिखना होगा तुम्हें मैथमेटिकल फॉर्मुलेशन ना of the above problem is to maximise, this is the objective function, है ना, ठीक है बात। ये अपना ऑब्जेक्टिव फंक्शन हो गया, ये हो गए नॉन नेगेटिविटी कंस्ट्रेंट्स, है ना, क्योंकि भाई नंबर ऑफ यूनिट्स जो है नेगेटिव तो हो नहीं सकते।
सॉरी, ठीक है, तो नॉन नेगेटिविटी कंस्ट्रेंट्स लिख लिए, बाकी जो अदर कंस्ट्रेंट्स हैं उसको लिख लिया, availability of P and Q उसको लिख लिया मैंने, ठीक है। बहुत ही आसान सा सवाल आएगा तुम्हारे, तुम्हारे को सब्जेक्टिव में चाहे ऑब्जेक्टिव में, बहुत ही बहुत आसान से सवाल आते हैं, ठीक है। अच्छा, तो इस प्रकार से एलपीपी की प्रॉब्लम को तुम फॉर्मुलेट करते हो। उसके बाद रीजन प्लॉट करना एंड then उसके बाद ऑप्टिमम सॉल्यूशन निकालना, ये हम लोग आने वाले वीडियो में वैसे सीखेंगे। अभी फ़िलहाल सिर्फ और सिर्फ अपना फोकस एलपीपी की प्रॉब्लम्स को फॉर्मुलेट करने में लगाएँगे। एक मिनट, ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। अभी सिर्फ फॉर्मुलेट करना है एलपीपी, अभी मैं बस समझाता जाऊंगा एंड then उसके बाद प्रॉपर स्टेटमेंट्स वगैरह के साथ तुम्हें लिखना होगा, ध्यान रखो। अच्छा, अब यहाँ देखो, ये तो टेबल से ही क्लियर है सब कुछ, सब कुछ तो सेम ही है यार। क्या बोल रहा है, वीकली अवेलेबिलिटी ऑफ वुड। तो अच्छा, टेबल बनाने के लिए क्या क्या चाहिए, देखो वुड स्टील की रिक्वायरमेंट दे रखी है, ठीक। तो मैं बोल देता हूँ कि एक्स टेबल बना रहे हैं अपन और वाई बुक शेल्फ्स बना रहे हैं। तो वुड के कितने यूनिट्स हो गए, एट एक्स हो गए। हाँ, वुड का क्या हो गया भाई हिसाब किताब, एट एक्स वुड और टू एक्स कितना स्टील, ये चाहिए। फिर यहाँ देखो eleven Y wood plus three Y steel चाहिएगा। अच्छा, तो टोटल वुड कितना चाहिएगा अपने को, देयरफॉर टोटल वुड जो आएगा वो हो गया अपने पास eight x plus eleven Y. अब देखो टोटल वुड की जो अवेलेबिलिटी है ऑलरेडी दे रखी है साढ़े चार सौ, तो ये हो गया पहला कंस्ट्रेंट, ठीक है, पहला। अच्छा, टोटल वुड हो गया। इसी प्रकार से जो तुम्हारे पास टोटल स्टील की अवेलेबिलिटी रहेगी वो कितनी है, यहाँ देखो स्टील है ये, तो two x plus three Y, और टोटल स्टील की अवेलेबिलिटी मुझे ऑलरेडी दे रखी है हंड्रेड यूनिट्स है वीकली, ठीक है, ऐसा, ठीक है। आगे के कंस्ट्रेंट्स कैसे लिखोगे तुम, नॉन नेगेटिविटी कंस्ट्रेंट्स, ठीक है। अच्छा, इसके बाद जो टोटल प्रॉफिट है ऑब्जेक्टिव फंक्शन उसको लिखो। This is our objective function. ठीक है, कितना हो रहा है टोटल प्रॉफिट? एक्स यूनिट अपन बेच रहे हैं टेबल के और बुक शेल्फ के बेच रहे हैं बारह सौ, बारह सौ है प्रति बुक शेल्फ, तो इतने बुक शेल्फ्स हो गए, है ना। तो ये हो गया टोटल प्रॉफिट अपना प्रॉफिट फंक्शन। ठीक है, तो बस इसको मैक्सिमाइज करना है, this needs to be maximised. ठीक है, हो गया बस। कंस्ट्रेंट्स अपने पास कितने आए? चार। ठीक, ये चारों कंस्ट्रेंट्स आ गए अपने पास। अच्छा, तो इसको तुम प्रॉपर अंग्रेजी भाषा में तो लिख ही लोगे, इतना मुझे पूरा भरोसा है, है ना। We need to maximise this function subject to one two three four, इस तरह से प्रॉपर अंग्रेजी में ढालते हुए वो तुम लिख लेना, वो तुम कर लोगे, उसमें दिक्कत नहीं जाएगी तुमको। अगले सवाल की तरफ आते हैं। यहाँ देखो बोल रहा है diet of a sick person must contain. अच्छा, आप देखो यहाँ पर इस सवाल में कोई टेबल नहीं दी गई है, ठीक है। Must contain four thousand units of vitamin, five thousand. अच्छा, दो तरह के फूड है, एफ वन और एफ टू। पहले पूछा क्या है वो बोलते हैं formulate the above problem as LPP to fulfil sick persons requirements at minimum cost. अच्छा, cost needs to be minimised. ठीक है, अच्छी बात है भाई। तो टोटल कॉस्ट कैसे आएगा मेरे पास, यहाँ देखते हैं, सवाल को तो पढ़ना ही पड़ेगा। Two foods F one and F two cost ये एंड ये पर यूनिट रेस्पेक्टिवली, यहाँ से मेरे पास आ गया कि एक्स और वाई क्या लेना है। टोटल कॉस्ट अगर मुझे लिखनी है तो मैं किस प्रकार से लिख सकता हूँ? टोटल कॉस्ट अगर मुझे लिखनी है तो मैं लिख सकता हूँ fifty X plus seventy five Y. क्यों ऐसा लिख सकता हूँ? जिसमें एक्स क्या है मेरे पास, X is number of units of food one, F one, और वाई हो जाता है तुम्हारा नंबर ऑफ यूनिट्स। समझ गए? ठीक है बात। एफ वन यूनिट्स एक्स हो गया और एफ टू यूनिट्स वाई हो गए, बस। अब उसके बाद फिर कुछ नहीं करना है, सिर्फ सवाल के मज़े लेने हैं। तो अब देखो वो बोल रहा है कि diet of a sick person must contain at least 400 units अच्छा विटामिन, मिनरल और कैलोरी कितना कितना रहना चाहिए, वो डेटा देखा तुमको दे रखा है। विटामिन होना चाहिए इतना, मिनरल होना चाहिए इतना, कैलोरी होनी चाहिए इतनी, ठीक है। एफ वन में क्या क्या है? 200 यूनिट है विटामिन के, है ना। एफ वन का अगर कंपोजिशन देखें तो it consist of 200 unit of vitamin, 200 unit vitamin हो गया, प्लस एफ वन में और क्या है, दो यूनिट मिनरल, चालीस चालीस यूनिट कैलोरी, ठीक है। तो अब अगर तुम देखो इसका मतलब X units of F one का मतलब क्या हो जाता है भाई, दो सौ X vitamin plus two X mineral, ठीक, प्लस फोर्टी एक्स क्या कैलोरी, ठीक। अच्छा, सिमिलरली जो तुम्हारा वाई यूनिट्स रहेगा, तुम क्या लिख सकते हो, Y units of F two में क्या रहेगा भाई, hundred Y vitamin plus three Y unit minerals plus thirty five calories है ना, thirty five Y unit calories, ठीक। अच्छा, अभी विटामिन कितना मिल रहा है food one plus food two की वजह से, नौ टोटल विटामिन्स इनटेक बराबर कितना हो गया भाई, हंड्रेड वाई हो गया फूड वाई टू की वजह से, और दो सौ एक्स हो गया, दो सौ एक्स प्लस हंड्रेड वाई। बस अब तो फिर तुम खुश शाणे हो। ये चीज़ कितनी होनी चाहिए, मिनिमम लिखा है एटलीस्ट फोर थाउजेंड यूनिट्स, मतलब चार हज़ार से तो बड़ी ही होगी। ये हो गया मेरा कंस्ट्रेंट नंबर एक, ठीक। अच्छा, टोटल इसी प्रकार से मिनरल और कैलोरी इनटेक कितना हो जाता है भाई, ऊपर से आ रहा है अपने पास टू एक्स, नीचे से आ रहा है three Y, that must be greater than equal to mineral का इंटेक कितना होना चाहिए, पचास, एटलीस्ट पचास, अच्छा, उसके बाद आते हैं कैलोरी पर। तो थर्टी फाइव वाई तो यहीं से हो गया और फोर्टी एक्स हो गया ऊपर से। Forty x plus thirty five y that needs to be greater than equal to calorie कितनी बोल रखी है, ढाई हज़ार, अरे बाप रे। ठीक, ये तीन कंस्ट्रेंट्स हो गए, पर all the constraints are in two variables. दिख रहा है क्या? कंस्ट्रेंट्स कितने भी हो सकते हैं, पर तीन दो वेरिएबल में, तीसरा वेरिएबल नहीं आ रहा है। नॉन नेगेटिविटी कंस्ट्रेंट्स उठा लो सबसे पहले, तो क्या हो जाएंगे भाई, ये तुम्हारे नॉन नेगेटिविटी कंस्ट्रेंट्स हो जाते हैं। ठीक, ऐसा, ठीक है। अच्छा, ये पांचों के पांचों हो गए मेरे पास। प्रॉफिट क्या हो रहा है देखो, प्रॉफिट या फिर मैं कहूँ बस इसमें किसको मिनिमाइज या मैक्सिमाइज करना है, कॉस्ट को। तो Z क्या आता है मेरे पास, ये देखो, ये है Z, total cost, these this needs to be minimized. ठीक है, तो therefore formulation of the above mathematical problem कैसा हो जाएगा, Z बराबर fifty x plus seventy five y needs to be minimized subject to one two three four five. ठीक है बात, ऐसा क्लियर है। This is mathematical formulation of the problem. ठीक है बात। अच्छा, तो इसके बाद अगला सवाल देखते हैं। ध्यान रखना किस चीज़ को एक्स और वाई ले रहे हैं उसी पर पूरा सवाल टिका हुआ रहता है। किस चीज़ को तुम एक्स और वाई उठा रहे हो इस पर ही पूरा सवाल टिका है, ध्यान रखोगे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। यहाँ देखो, एक प्रिंटिंग कंपनी है, दो तरह की मैगजीन छापती है, बीस और तीस रुपये प्रति कॉपी उसको मिलता है ए और बी का। ठीक है, टोटल प्रॉफिट मैक्सिमाइज करना है, तो सबसे पहले तो ए का एक्स यूनिट मान लो, ठीक, ऑफ टाइप ए, यहाँ ऑफ टाइप बी प्रिंटेड कितना मान रहे हैं अपन, वाई। अब पूरा सवाल एक्स और वाई के टर्म्स में लिखना है बस, ठीक। तो ए को मशीन वन का दो आवर चाहिए तो एक्स यूनिट्स हो रहे हैं, तो फॉर प्रिंटिंग ए कितना हो गया, two x hours of machine one, फिर four x hours of machine two, है ना, और इसके बाद फिर two x hours of machine three. ठीक है बात भाई, एक्स यूनिट्स है ना, इसकी कितनी अपन छाप रहे हैं, इसके एक्स यूनिट्स छाप रहे हैं, है ना, ए के हम लोग कितने यूनिट छाप रहे हैं, एक्स यूनिट्स छाप रहे हैं, तो इसीलिए इतनी रिक्वायरमेंट रहेगी। सिमिलरली फॉर प्रिंटिंग बी क्या बोल सकते हैं भैया अपन, बहुत ही आसान सवाल है। फॉर प्रिंटिंग बी, बी के कितने यूनिट्स छाप रहे हैं हम लोग, वाई यूनिट्स। तो एक यूनिट बी का छापने के लिए हम लोग तीन घंटे लगते हैं मशीन वन के, तो इसका मतलब जाहिर सी बात है three Y hours of M one, ठीक, पाँच और तीन, ठीक है, क्लियर है। अच्छा, इतना लग रहा है तो मशीन वन का जो टोटल यूसेज है वो कितना हुआ, एम वन का, एम टू का और एम थ्री का टोटल यूसेजेस कितने आ रहे हैं, टू एक्स थ्री वाई, दो तीन चार पाँच और फिर दो तीन, ठीक, इतना यूसेजेस हो रहा है। तो अभी मशीन का जो वन का पर वीक जो अवेलेबिलिटी है वो है पैंतीस, पचास और फिर सत्तर, ठीक।
ऐसा समझ गए। तो ये हो जाता है तुम्हारे पास कंस्ट्रेंट वन, ये हो गया टू, ये हो गया थ्री। प्रॉफिट कितना कितना मिल रहा था देखो पहली लाइन पे ही दिया हुआ था, ये दिख रहा है अर्न्स बीस और तीस रुपये, ठीक। तो ऑब्जेक्टिव फंक्शन तुम क्या लिखोगे, प्रॉफिट फंक्शन कितना हो जाएगा बीस और तीस, है ना। तो एक्स यूनिट्स अगर ए के बिकते हैं तो मुझे ट्वेंटी एक्स मुनाफा होगा, वाई यूनिट्स अगर बी के बिकते हैं तो मुझे थर्टी वाई मुनाफा होगा, ठीक। This needs to be maximised, ठीक है। ये मेरा ऑब्जेक्टिव फंक्शन हो गया, ठीक। अच्छा, तो सारी चीज़ें मैंने कवर कर ली हैं, है ना। टोटल प्रॉफिट is maximise, तो कैसे लिखोगे, ये है ना मैक्सिमम। तो mathematical formulation of the given problem will be to maximise ये जो प्रॉफिट आया मेरे पास ये, ठीक, सब्जेक्ट टू वन टू थ्री फोर, ठीक है। नॉन नेगेटिविटी कंस्ट्रेंट्स क्या हो जाएंगे तुम्हारे पास, एक्स और वाई, ठीक है बात। अच्छा, बस इसी तरह के सवाल है यार, अब क्या बोलूँ मैं, मतलब एक्स और वाई जहाँ तुमसे अज्यूम हो गए, ठीक है, कि भाई एक्स और वाई क्या क्या है, तो बस वहाँ तो फिर तुम उसके बाद पूरे सवाल को एक्स और वाई के टर्म्स में लिखना शुरू कर दो, एक एक लाइन पढ़ते जाओ, एक्स और वाई के टर्म्स में एक्सप्रेशंस बनाते जाओ। ये तो आठवीं नौवीं वाला काम है, दसवीं वाला भी नहीं कह सकते इसको तो, ठीक। अच्छा, तो आगे बढ़ते हैं, अगला देखो, बोल रहा है dealer wishes to purchase table fans and ceiling fans, he has इतना to invest and has space to store forty items. अच्छा अच्छा, मैक्सिमाइज the profit. अब देखो प्रॉफिट कैसे निकालोगे तुम, है ना, क्या बोल रहा है, formulate this problem as LPP to maximise the profit. मैं तो पहले आखिरी लाइन पढ़ता हूँ, तो उसमें मैं ऐसा मान लेता हूँ, let the number of table fans, number of table fans बराबर एक्स, है ना, जितने खरीद रहा है उतने बेच रहा है, assuming that he can sell all the fans that he can buy. This is very important assumption, ठीक, this is very important assumption. जितना आ रहा है उतना जा रहा है, तो नंबर ऑफ टेबल फैंस मान लेते हैं एक्स है, जितना आया उतना गया, और नंबर ऑफ सीलिंग फैंस वाई है। ठीक, अब इसके बेसिस पर अपने को पूरा सवाल बनाना है। तो साढ़े सात सौ रुपये एक टेबल फ़ैन का लगता है, नौ सौ रुपये लगता है एक सीलिंग फ़ैन का। तो मेरे पास सबसे पहली चीज़ तो ये बन जाती है, देखो यहाँ साढ़े सात सौ यानी एक्स अगर मैं टेबल फ़ैन मंगा रहा हूँ तो इतना लगा, और नौ सौ लगेगा और नौ सौ वाई लगेगा मेरे पास सीलिंग फैंस को मंगाने के लिए। मेरे पास टोटल पैसे हैं सत्तावन हज़ार छः सौ रुपये। ठीक, तो ये मेरा बनता है पहला कंस्ट्रेंट। अच्छा, एक्स और वाई मेरे पास नॉन नेगेटिव होंगे, ठीक, इसमें तो कोई दो मत ही नहीं है, नॉन नेगेटिविटी कंस्ट्रेंट्स है ना। ठीक, अच्छा आगे बढ़ते हैं। अभी अपने को प्रॉफिट लिखना है, ठीक है, ये तो हो गया टोटल कॉस्ट प्राइस। ठीक, प्रॉफिट कितना हो रहा है, he can make profits of सत्तर रुपये और नब्बे रुपये by selling a table fan and a ceiling fan respectively. तो अगर एक्स टेबल फैंस अगर बेचेगा तो उसमें टोटल प्रॉफिट फिर मैं लिख सकता हूँ seventy x plus ninety Y. ठीक, ये हो गया मेरा जेड ऑब्जेक्टिव फंक्शन, इस चीज़ को मैक्सिमाइज करना है। ठीक है, ये मेरा आंसर हो जाएगा। ठीक है, अच्छा तो इसमें देखो ये हो जाता है पहला कंस्ट्रेंट। अच्छा, चालीस आइटम है अपने पास स्टोर करने के लिए, ये चीज़ तो मैंने लिखी नहीं है, तो उसमें अपने को एक कंस्ट्रेंट ये भी लगाना पड़ेगा कि भाई x plus y needs to be less than equal to forty. ठीक, चालीस आइटम अपन स्टोर कर सकते हैं। अच्छा, तो बस ये फिर तुम्हारे पास कंस्ट्रेंट नंबर टू बन गया। दो कंस्ट्रेंट्स हो गए ये वाले, एक तो ये हो जाता है टोटल अमाउंट कितना है इन्वेस्ट करने के लिए, दूसरा ये स्टोरेज वाला जो समस्या है उसको लेकर एक कंस्ट्रेंट बन गया, नॉन नेगेटिविटी कंस्ट्रेंट्स तो हैं ही तुम्हारे पास, और प्रॉफिट फंक्शन भी अवेलेबल है। ठीक, सत्तर एक्स प्लस नब्बे y, this needs to be maximised, है ना।
ठीक है। अच्छा, तो बस ये हो जाता है फिर formulation of the above mathematical problem can be, है ना, will be to maximise, है ना, ये फंक्शन लिख देना seventy x plus ninety y subject to, उसके बाद फिर चारों के चारों जो तुम्हारे कंस्ट्रेंट्स हैं, है ना, वन टू थ्री फोर, सभी नॉन नेगेटिविटी कंस्ट्रेंट्स को इंक्लूड करते हुए वो चारों के चारों को लिख देना। समझ गए? इस प्रकार से ये चीज़ हो जाएगी तुमसे। ठीक है। अच्छा, इसके बाद अगले सवाल की तरफ आते हैं। ठीक है, बोला जा रहा है कि शालमली को पचास हज़ार रुपये इन्वेस्ट करना है in saving certificates and PPF. She wants to invest at least पंद्रह हज़ार in saving certificates and at least अच्छा बीस हज़ार इन पीपीएफ। ठीक है, the rate of interest on saving certificates is इतना एंड पीपीएफ is इतना। इससे रद्दी सवाल तो हो नहीं सकता। मैक्सिमम ईयरली इनकम, तो ईयरली इनकम होगी कितनी? तो ऐसा मान लेते हैं कि उसने सेविंग सर्टिफिकेट्स में एक्स रुपीज़ एक्स इन्वेस्ट किए, लेट, ठीक, अच्छा पचास हज़ार रुपये है अपने पास। सबसे पहली बात तो x plus y needs to be less than equal to fifty thousand. दूसरी बात, एटलीस्ट पंद्रह हज़ार तो सेविंग सर्टिफिकेट्स में डाले हैं, पंद्रह हज़ार से ऊपर होगा, y needs to be greater than equal to twenty thousand, है ना। अच्छा ठीक है, ये, ये क्या है, टोटल अमाउंट इन्वेस्टेड। ठीक, अच्छा अभी जो ईयरली इनकम होगी वो क्या होगी, इंटरेस्ट, टोटल इंटरेस्ट अर्न्ड। ठीक, तो वो कितना होगा सेविंग सर्टिफिकेट्स पे आठ परसेंट पर एनम। तो तुमने टोटल अमाउंट कितना इन्वेस्ट किया सेविंग सर्टिफिकेट्स में, एक्स, तो आठ percent of x plus total interest नौ परसेंट है तुम्हारा पीपीएफ पे, ये टोटल इंटरेस्ट अर्न्ड हो गया, कितना हो गया, ठीक। अच्छा अब इस चीज़ को मैक्सिमाइज करना है, हो गया ख़त्म। ठीक है, इसी चीज़ को ना मैक्सिमाइज करोगे। अच्छा तो ये हो गया मेरे पास Z, this needs to be maximised. Returns जो है मैक्सिमाइज करवाने ना, सब्जेक्ट टू ये सारी चीज़ें, है ना। ठीक है, एक से लेकर पाँच तक, है ना। ठीक, तो इस प्रकार से तुम, अ, एलपीपी की सवाल को फॉर्मुलेट कर सकते हो। ठीक है, अच्छा अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ सारे कंस्ट्रेंट्स तो लिख लिए मैंने, ठीक है, ये सारे कंस्ट्रेंट्स हो जाते हैं तुम्हारे पास, ये ऑब्जेक्टिव फंक्शन हो जाता है तुम्हारे पास। ठीक है, अच्छा सवाल में क्या कोई और चीज़ छूट गई है क्या? यहाँ देखो पंद्रह हज़ार वाली चीज़ को मैंने ले लिया, बीस हज़ार वाली चीज़ को उठा लिया, टोटल इनकम के लिए ये दोनों को एडअप कर लिया, पचास हज़ार मैं इस्तेमाल कर चुका हूँ ऑलरेडी कि भाई एक्स प्लस वाई कितना होना चाहिए, कम से कम नहीं, कम से कम नहीं, एग्जैक्टली, अच्छा नहीं, वांट्स टू इन्वेस्ट, अच्छा fifty thousand, okay okay okay, अच्छा टोटल मतलब जो अमाउंट है अपने पास वो पचास हज़ार है इन्वेस्ट करने के लिए, हो सकता है अपन उससे कम करें, ठीक है, तो बाकी तो सब कुछ ठीक है। अच्छा पंद्रह हज़ार से ऊपर, अ, उसको हाँ जमा कर रहा है, ठीक है ठीक है, बाकी सब कुछ ठीक बना है। तो पंद्रह हज़ार प्लस अपन इन्वेस्ट करेंगे सेविंग सर्टिफिकेट्स में, एंड then उसके बाद जो बीस हज़ार प्लस वाला अमाउंट है उसको पीपीएफ में, है ना, प्रोविडेंट फंड में। ठीक है, तो सब कुछ इनइक्वालिटीज़ वगैरह ठीक बनाई है, सब ओके है। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। ठीक है, अच्छा देखो यहाँ पर कहा जा रहा है एक मोटरसाइकिलिस्ट है जो कि राइड कर रहा है at a speed of fifty kilometre per hour, he has to spend two rupees two per kilometre on petrol. If he rides at a faster speed of seventy kilometre per hour the petrol cost increases to ढाई रुपये पर किलोमीटर। ही हैज़ पाँच सौ रुपये to spend on petrol and, uh, wishes to travel maximum distance within one hour. अच्छा, डिस्टेंस को मैक्सिमाइज करना है। यहाँ देखो उसने कितनी डिस्टेंस चली, अच्छा तो पचास किलोमीटर से मान लेते हुए एक्स दूरी जा रहा है और सत्तर किलोमीटर पर आवर से वो लेट से वाई दूरी जा रहा है, ठीक है क्या।
ठीक। अच्छा, तो पहली बात, डिस्टेंस हो जाएगा x plus Y, ठीक है। अच्छा, total distance will be x plus y, ये रहेगा मेरा z। This needs to be maximised, ठीक। अच्छा, अब आते हैं, दो रुपये लग रहा है प्रति किलोमीटर ऑन पेट्रोल अगर पचास से जा रहा है तो, तो अगर एक्स किलोमीटर जा रहा है तो टू एक्स रुपीज़ उसको लग जाएँगे। कितना हो जाता है, टू एक्स प्लस ढाई रुपये लगते हैं ना अगर सत्तर किलोमीटर से जाता है तो, तो टू पॉइंट फाइव वाई, ठीक। एक किलोमीटर अगर जाता है तो ढाई रुपये लगते हैं, तो वाई किलोमीटर जा रहा है इसीलिए टू पॉइंट फाइव वाई rupees लगेंगे। अब उसके पास क्योंकि टोटल है ना, टोटल पैसा जो है वो उसके पास पाँच सौ से कम है, तो जो एक्सपेंडिचर है पाँच सौ से कम होना चाहिए। ये मेरे पास पहला कंस्ट्रेंट आ गया, ठीक है। अच्छा, इसके अलावा देखो ये चीज़ मैं ऑलरेडी इसका मतलब ले चुका हूँ, ठीक है। अच्छा, विद इन एन आवर, एक घंटे में उसको कैसा पहुँचना है, मतलब एक घंटे से कम में, तो टोटल टाइम टेकन कितना हो गया, डिस्टेंस अपॉन स्पीड, ठीक है, उससे मुझे टाइम मिल जाएगा। तो डिस्टेंस अपॉन स्पीड, ठीक है, इससे मुझे टाइम मिल जाएगा। तो ये गिवन है x upon fifty plus y upon seventy, ये चीज़ वन से कम होनी चाहिए। ये हो गया मेरा कंस्ट्रेंट नंबर टू। अब तो और कोई चीज़ नहीं छूट रही है, बाकी तो हर चीज़ का मैंने कवरेज ले लिया है, ठीक है क्या। तो पेट्रोल कॉस्ट इंक्रीजेस टू ढाई और फिर ये, ठीक है क्या, अगर पचास पे चलता है तो this will be the cost. सारी चीज़ों को मैंने अकाउंट में ले लिया है। तो मेरे पास नॉन नेगेटिविटी कंस्ट्रेंट्स क्या बन रहे, ठीक।
है ना, इसको मैं हमेशा लिखता हूँ कहीं भूल ना जाऊँ, ठीक। तो अभी मुझे मैक्सिमाइज करना है z को सब्जेक्ट टू 1 2 3 4, समझ गए। ये मेरा फॉर्मुलेट हो गया एलपीपी, ठीक है बात। अच्छा ठीक है, इसके बाद देखो अगला जो सवाल है, टू डिफरेंट, uh, फूड्स हैं A and B are being considered to form a weekly diet. The minimum weekly requirement of fats, carbohydrates and proteins are इतना इतना इतना। 1 K G of food A has, food A की पूरी कंपोजिशन दे रखी है, फूड बी की पूरी कंपोजिशन दे रखी है, प्राइस दे रखा है फूड ए और फूड बी के एक एक यूनिट का। Form the LPP to minimise the cost. बहुत बढ़िया। तो अगर कॉस्ट को मिनिमाइज करना है तो टोटल कॉस्ट को तो लिखना आना चाहिए। तो टोटल कॉस्ट कैसे लिखोगे तुम, बराबर five x plus seven Y, जहाँ पर एक्स और वाई क्या क्या है, एक्स हो गया number of kgs of food A, similarly ये कितना हो गया number of kgs of food B, ठीक। अच्छा एक मिनट, ठीक है आगे बढ़ते हैं। टोटल कॉस्ट जैसी मैं लिखूँगा तो मेरे पास काम बन जाएगा, ठीक है। अच्छा मतलब पता चल जाएगा कि एक्स और वाई किसको उठाना है। वही काम हम एलपीपी के हर सवाल में करते आ रहे हैं, जैसा कि देखा भी है तुमने, ठीक है। अच्छा तो इसके आगे देखो, The minimum weekly requirement ये दे रखा है फूड ए है ना, एक के जी ऑफ फूड ए के पास इतना इतना है, तो जाहिर सी बात है एक्स के जी ऑफ फूड के पास है ना आ, कितना कितना रहेगा, सेवन एक्स है ना, फाइव एक्स, ट्वेल्व एक्स और सेवन एक्स, ठीक है। तो मेरे पास टोटल जो मुझे फूड वन और फूड सॉरी फूड ए और फूड बी से जो मुझे मिल रहा है उसके लिए देखो एक टेबल अगर मैं बनाऊँ, फूड ए का बेसिकली एक्स के जी मैं कंज्यूम कर रहा हूँ, तो उसके लिए उसके साथ मुझे क्या क्या चीज़ें मिल जाएगी, फैट, कार्बो और प्रोटीन, ठीक है, पाँच बारह सात, ठीक है। और जो फूड बी है उसका मैंने कितना उठाया भाई, वाई के जी। मुझे क्या क्या मिला, फैट कितना मिला, सात, पंद्रह और नौ, एक मिनट, अच्छा, तो टोटल मेरे पास कितना हो गया, जो फैट का टोटल हो गया वो हो जाता है five x plus seven y, ठीक है। इधर हो गया twelve x plus fifteen y और इधर हो गया seven x plus nine y. ये हो गया टोटल न्यूट्रिएंट्स का टोटल जो इंटेक हो रहा है वो इतना इतना हो गया। अब क्या बोल रहा है भाई, वीकली रिक्वायरमेंट ऑफ इतना, सत्रह अट्ठाईस और चौदह तो मिनिमम है, सत्रह अट्ठाईस और चौदह, ठीक है। इस तरह से तुम टेबल क्रिएट कर सकते हो, ठीक है क्या। ये मेरे पास हो गया पहला, ये हो गया दूसरा, ये हो गया तीसरा कंस्ट्रेंट, ठीक है क्या। देख लेते कहीं कोई चीज़ छूटी तो नहीं है, तो ये सारी चीज़ें तो मैं ले चुका हूँ ऑलरेडी, ठीक है क्या। अच्छा, इसके अलावा मैं इन चीज़ों का ध्यान रख चुका हूँ ऑलरेडी, ठीक है। प्राइस की वजह से मैंने ऑलरेडी जो ऑब्जेक्टिव फंक्शन है वो भी बना चुका हूँ, ठीक। इसको बेसिकली मुझे मिनिमाइज करना है, ठीक, subject to one two three four five ना, नॉन नेगेटिविटी कंस्ट्रेंट्स ये आ गया तुम्हारे पास, है ना। अच्छा, तो इस चीज़ को मिनिमाइज करना है, ठीक है, ये मेरा एलपीपी बन जाता है, minimise subject to one two three four and five, ठीक है बात, ऐसा ये सवाल बन गया तुम्हारे पास, ठीक है। अच्छा, तो अभी इस वीडियो को यहाँ पर रोकते हैं, थोड़े से दो तीन सवाल और बचे हैं, उसको हम लोग नेक्स्ट पार्ट में कैसा कवर करते हैं, ठीक है। अच्छा, इस वीडियो को यहाँ रोकता हूँ।